और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एस टेकनिक पर और मेरा ओल मिस्रा बाइनोमियल की क्लास में आप सभी का तहे दिल से इस्तक्वाल करता हूं ठीक है तो क्लास करते हैं स्टार्ट उससे पहले वीडियो को धड़ादर कर दो सेयर तभी हम की कसम खाके कह रहे हम पैन नहीं होता है बिल्कुल शेयर कर दो बिल्कुल जल्दी से जल्दी सभी लोग ठीक है चलिए बई तो क्लास स्टार्ट करते हैं टाइम गेस्ट ना करते हुए बाइनोमियल तेहरम में चार टाइप के क्वाश्चन आपको मैं सिखा चुका हूं प चौटा तीसरा कॉस्ट है बाइनोमियल तेहरम जो आपकी है उसके संवर में 10 की पावर एन कोफीशेंट निकालना और 4 कोश्चन में बताया किьте तो नेखा फ्लीके आउटल की क्लास यmosa वाले हैं वो है क्या कि x प्लस हैwon के एक एक्स पंशन में expansion का मतलब होता है यह प्रसार में तो एक्स प्लस एकी पावर एन के प्रसार में मध्यपद निकालना क्या निकालना मध्यपद निकालना ठीक इसका अर्थ होता है मध्यपद का मतलब इंगलेश में होता है मेडल टर्म निकालना कि क्या निकालना मध्यपाद का 트म करना कि मिडल टम और रेक्स प्लस कब्लस में अधकर्ध क सब्सक्राइब का और है फाइंड करना है थीर्ट करना है क्या चूपसिंट करना है यहां पे चोटल्स दो संभाव नहीं मिडल time find करने की कैसे इस power जो एन है इस power पे डिपेंड़ करेगा तो आपका क्या है क्योंकि यह पावर या तो आपकी होगी सम और या होगी आपकी विशम अर्थात या तो होगी यह even और या होगी यह बात के लिए तीप अगर आप लोग हाई स्कूल से आए हैं और अपने फ्रिक्वेंसी और इन सब चीजों के मिडल टम निकाला होगा और अपने बारम बारता निकाली होगी है है यह सब चीजानन करें हैं कि नहीं है न था तो वहाँ पर इनफाप आफ़ अपन प्लस Hank थरी अपॉण तो वहां जो भी ओता हो उससे मतलब नहीं है अपनको देखना है यह तो जब आपका एन जो है वो क्या है इवन नंबर है तो इवन नंबर है जैसे हमने कहा तीन है जैसे मैंने आपसे बोला फोर है पावर एन की वैल्यू कितनी है तो देखना कैसे खुलेगा यह और सी जीरो और सी वन और सी टू और सी थ्री और सी फूर पावर है चार और टाम है जितनी पावर होगी उससे एक ज्यादा क्या होता है पद होता है क्यों क्योंकि जीरो से ओपन होता है तो एक पद आपका क्या हो जाता है ज्यादा हो जाता है तो इस वजए से जब आपका इवन नंबर है क्या है इवन नंबर है तो उस कंडिशन में मिडिल टूम क्या होग तो आपका n upon 2 plus 1th term तो ठीक ये वाला term आपका क्या होगा middle term होगा कैसे जैसे 4 है तो 4 के लिए क्या होगा 4 बटे 2 धन 1 4 upon 2 plus 1 is equal to 2 plus 1 is equal to 3 मतलब 3rd term आपका क्या होगा middle term होगा जब और गौर से देखो तो 4C 0 खुलता है 4C 1 खुलेगा 4C 2 खुलेगा 4C 3 खुलेगा 4C 4 खुलेगा जरादेखो 1 2 3 4 5 तो कौन सा पध पहला दूसरा तीसरा पध हमने कहा था आपका मजल टाम होगा आया की नहीं आया थी rasa एक कवपन loodhi तू प्लस फलाइन तू प्लस वान तू प्लस तू सिसा कवान थरी मतलब थद क्या होना है मिलें टब जब एक मियान कुकर क्वोंत मैं उழी एक बहुत अब और तोड़ क्ने यह पाँच हुए तो नहीं तो इस तरह के छोड़े दो इस तरब के छोड़े बीच में कौन बैटे हैं तो पहला दूसरा और तीसरा पद आपका क्या होगा मिदल तर्म होगा क्लियर की नहीं क्लियर ठीक तो अब अगर यह तो भी चोटी सी संख्याती और बड़ी आगी 128 में मिदल तर्म बताओ तो के 128 पर तोली ना खोलेंगे तो उसमें आपन क्या लगाएंगे सीधा फॉर्मला अपलाई करेंगे पता चलिया कि कौन से टम हमें निकालना है जो टम आपका आया कि यह वाला टमों का बस की बर वही निकाल लेंगे अपन बस सिंपल सी तो बात है नहीं आया तो यह हुई किसके लिए बात इन के लिए और यह उसका एक एक अग्जाम्पिल फीग यह नहीं लिखना है अपने को फीख अब बात करते हैं जब हमारा नंबर कैसा होगा और होगा जब हमारा नंबर और होगा तो उसमें देखो क्या होगा जैसे हमने कहा एन इक्वल टू आपका कितना है नाइन है तो कैसे का आपका 9C 09C 192 9C 399 C 4 9C 5 9C 6 9C 7 9C 8 page खतम 9C 9 यही हैं कि आएंगे खिलाख अब आए वान टू ठी पॉर फाइव सेग तैवन तो तो doggy ते टंटं ट ट्रइंटम तो ट्टेन में देखो एक तर से छोड़ा एक दर और सच में डूर में पहले यह च्पाय जब आपका एन कैसा होगा और होगी तो मिडल तंप कितने आएगे हमारे और जब जाब को मिडल तर्ड में क्या है यह क्लियर की नहीं तर्लिक पू बिशम संख्या होगी तो तब कंडीशे में होगा, का एंन प्लस 1 अप्वन तो नम कि ऑपन टुर्व या कि मतलब तो तो महनैं एंडन प्लस थी अपॉन टॉ टो मेद सुरर्ब एंडन प्लस इवन-वापन-वापद और N plus 3 upon 2 मापद तो हो X plus 1 की पावर N के प्रसार में मध्या पद निकालने के लिए अगर हमारा N even होता है तो formula this applied अगर odd होता है तो formula clear जैसे हमें पता चलेगा कि ये वाला पद हमारा क्या है middle time है बस वो ये वाला पद निकालो कैसे एकस की पावर N मापद निकालना वाला सिखाया था ना हमने एकस प्लस एकी पावर N के प्रसार में बार मापद निकालो यह दस मापद निकालो तो जिसको एनो टी करना हो सो कर लो जैसे इस वाली condition में देखते हैं स्थो नाइन प्लस रापॉन ऑपन टू हिट्व हो गानाइन प्लस वण टैन अंपॉण 2 गिंगे यह तो चैशा होगा един प्लसpeople to मतलब यह नहैंन नाइन अची पॉआण सिक्स्त होइव चोर्णी तो देखो ज़घू दिहां से पहला दूसरा तीसा चौताब पांच मांच अपमां च John & यह रहा अपका एविन के लिए एग्जामपल की चल्बर बस का और एग्जामपल जिसको जल्दी से नोट करना हो यह चीज़ शञान को उसके बार पने एक क्वर्शन अप्लाइत करके देखते हैं कि कैसे यह अपना होता है ठीक है है हो गया नोट है है बैट जारुखन है कुछ नहीं मतलब है चलो हो गया यह नोट चलो आगे बढ़ें क्वेश्चन देखो एक जल्दी से कि बोलते हैं कि मिडल तम निकालना है अपनको किस में एक स्कॉर प्लस वन अपॉन एक सीकी पावर एट यह प्रसार में क्या निकालो मध्यपद निकालो मध्यपद ग्याद कीजिए ठीक है एक क्वेश्चन और बचेगा इसके बाद जब मध्यपद हो जाएगा तो आएगा महत्तम पद ग्याद कीजिए ना महत्तम पद ग्याद करना बस और बाइनोमियल सतम बच्छा पहले था बहुत से लेवन अब तो बहुत कम हो गया तो एक्स प्लस नहीं पढ़ना है अपन को है ना जितना बचाए के वल उतना पड़ो का है को फाल्तु मैं बाइनोमियल नहीं को चलाएंगे अभी 15 दिन और लेकिन अपन को नहीं पढ़ना उतना जितना आना है उतना पड़ो बस ठीक है क्योंकि अपन को सेमस्टर भी क्लियर करना है बाइनोमियल पढ़ते रहोगे तो थोड़ी है या पांस नंबर की तो आदि है तो एक्स स्कुराइपलस बना पॉन एक्स की पावर एट के संक्या है ठीक है तो जो हमारा मिडिल टर्म होगा वो क्या होगा जो हमारा मिडिल टर्म होगा इविन के लिए एन अपॉन टू प्लस वन ठर्म होता है होता है कि नहीं होता है हां तो एन आपका एट है अपॉन में टू प्लस का वन आ जाएगा तो पॉर प्लस वन इस पांचमा पद हमारा क्या है मिडल टर्म है मध्य पद है अब अपन को पांचमा पद भी निकालना है तो आर इसे पांचमा निकालना है तो एक कम लेंगे तभी तो चार प्लस एक माच होगा तो कि फॉर्मला क्या होता है जन्रल टम का टी आर प्लस बन हमें निकालना टी फाइव तो फाइव कैसे आएगा फॉर प्लस बन करने पर आएगा कि नहीं आएगा तो जे हुई अपनी बात तो आरएक होल टू फॉर एग्वल टू हमने पता है एट है ठीओ और इसकी कमपरेजन जड़ा एक्स प्लस एक की पावर जे करो तो एक्स एक्स एक्वल टू किता आगया आपका एक्स स्कॉइर ठीक और A is equal to किता आ गया 1 upon X कोई दिक्कत वाली यहाँ पर बात ही नहीं हुई अपनी है ना तो general term का formula होता है TR plus 1 equal to NCR X की power N minus R into A की power R होता है general term का formula यही बिलकुल होता है सब्जिए तो T 4 plus 1 is equal to 8 C 4 X किता X square की power 8 minus 4 into 1 upon X की power 4 कोई दिक्कत नो दिक्कत NCR कैसे खुलता है North Central Railway कैसे खुलते हैं factorial N upon factorial R factorial N minus R factorial कैसे खुलता है जैसे हमने कहा 6 है तो यही 6 से खुलेगा कब तक जब तक की यह बनना हो जाए जब तक यह बनना हो जाए तो जैसे यह बन हुगा सो ही छोड़ देंगे इसके आया बस नहीं तो factorial ऐसे खुलता है जहां इसके आप फ्यारियो फाइंड नहीं कर पाता है तो अगर नेगेटव वैल्यू आपकी आ रही है सपोस्पोस्थ टी के आ रही है तभी तो आज छोड़ देना उसको कह देना नॉट पॉस्ट तो करें इसको so factorial 8 factorial 4 factorial 8 minus 4 into x square की power 4 into 1 upon x पावर factorial 8 कैसे खुलेगा 8 into 7 into 6 into 5 into नीचे 4 factorial है यहा 4 factorial तक खुलेगा 4 factorial into 4 into 3 into 2 into 1 4 से 4 कट 4 2 जा 8 3 2 जा 6 x की power 8 into 1 upon x की power 4 4 से 4 कट बचीं चार ठीक उपर बचा 7 5 जा 30 और 30 7 5 जा 35 35 2 जा 70 ठीक इन्टू x की power 4 यह हमारा middle term आ गया clear यही हमारा प्रंसत्तर है ओके question पूरा नंबर भी पूरा क्योंकि पूरा किया ना इतने होगा बस 30% से जादा यह चोटा नहीं होगा ठीक है तो जिसको समझ में आ गया हो वीडियो को like करें और नहीं आया हो तो एक बार वीडियो थोड़ा सा पीछे करो फिर देखो कि लाइक जरूर करो क्या है ना like करने में तुम्हारा कुछ जाना है नहीं ऐसे जाएंगे ठेंगा उसको टन से दबादे उबर इत्ता जाता काम है मैनत तोड़ी करने पड़ती है कि वह बेद पढ़ने हैं हमें भगवां सामबेद पढ़ेंगे तब हमें आएगा like करना किसी भी चीज़ को साथ सेकेंड तो continue मन से देखो ऑटोमेटिक आप इसको लाइक करने लेगा है है चलो भी यह हो गया यहां तक आगे लेकिन मन से देखो और यह आपका उत्तर ठीक है ऐसे नहीं कि देख रहे हैं और फिर लाइक कर ऐसे थोड़ी है फिर वह जो आपकी हाइपोथालमस ग्लेंड होती है ना फिर हार्मों प्रिड्यूज नहीं करते हैं यह सब डिस्ट्रक्शन जतने होते हैं बहुत खराब चीज होती है आपके दिमाग में एक चीज होती है पता क्या सीजोफ्रेमिया दिमाग का एक पार्ट होता है वह आपको केबल केबल निगेटिव सोचने पर मजबूर करता कैसे ब बैठते ध्यान यहां बटक जाता दिकत क्या है यह सेजोफ्रेमिया आपको परिशान करते हैं क्या होता है कि जैसे आप पढ़ाई करने बैठे ही और तो सोचो पढ़ाई करते हल्की सी प्यास लगी वहां से आपका माइंड डिस्ट्रॉब होना सुरी पानी पीने उठे चल चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए इतने उपर से टन से वार्ट सब्सक्राइब चलो इसको और देख लेते हैं इतने में इंस्टा पर किसी की लाइव इस्टार्ट हो गई हाई कैसे हो अच्छा और देखो जब आप यह सब चीज कर रहे हो उस टाइम पे आपके दिमाग का एक पार्ट ऐसा होता है जो लगातार आपसे कहता है यह सब फाल्टू है इने हटाओ पड़ाई पे ध्यान दो है ना दिमाग में आपके हर दिन में यह खयाल आता होगा कि नहीं यह सीजोफ्रेमिया इतना खराब है कि वो उस दिमाग की बात को क्या कर देता है दबा देता है ठीक है आपके उपर सीजोफ्रेमिया इतना हाभी हो जाता है उस टाइम पे यह आप अपने उस दिमाग की सुनते ही नहीं हो आप इस दिमाग की पता कब सुनोगी जब आप यह ए तो आज नहीं क्ली होती है। तु आज कुछ होते हैं फिर मॉवाइल से नफ्रट हो जाएगी तो वहाँद न पह Sherman कहूँ है टाइमबेस्ट करना दोचीज़ों में होता एक साधे कर साधों को सो तो यह पच्टावा पर आपका टाइम वेस्ट करोगे जब आपका डिसीप्लिन वाला टाइम निकल जाएगा फिर 27-27 साल की एज में घर पे इस्टे दिया रहे तिक है मम्मी पापा परेसान मोड़ा अकेलो है साधी नहीं हो रही बिल्कुल दिक्कत हैं यहीं आएंगी यहीं से सुरुआत होती है दिक्कतों की ठीक है तो फिर आप पस्ता होगे कास जब हम पॉली टेक्ने कर रहे थे थोड़ा अच्छे से पढ़ लेते बात माल लेते रहो उपर की तो कुछ होते है ना इसलिए माल लो बात अभी माल लो सी कि अगला कोश्चन देखते हैं क्वश्चन आपका 3A कि वश्चन आपका 3A माइनस 3A माइनस क्या है एक यू ओबर 6 बात नहीं एक यू ओबर 6 तीक है और इसकी पावर 9 तीक है के प्रसार में मध्यपत ज्याद करो क्या बताना है आपको इसमें middle term निकालने हैं तो देखो हम तो देखते ही साथ बता देंगे middle term दो आएंगे क्योंकि n की value है odd ठीक है और जब n की value odd होती है तो कितने middle term आते है दो और even होती है तो middle term आता है एक clear बस निकालो वो दोनो term ठीक है देखो कैसे n is equal to 9 which is an odd number so middle term आपके क्या हो जाएंगे middle term हो जाएंगे आपके n प्लस 1 अपॉन 2 और n प्लस 3 अपॉन 2 ठीक है तो n प्लस 1 कितना है आपका नाइन प्लस 1 अपॉन 2 मतलब 10 अपॉन 2 मतलब 5 अपी और случае 9 PAC-3 अपनटी मतलब 12 अपॉन 2 मतलब शिक्त इंप तो بस कुछ नहीं अब इसके प्रसार में फिफ्टरम निकालो इसके प्रसार में इन राजिए आए नहीं आए आया आया तो जल्दी से pen's don而且 देख रहे हैं फिफ्ट टम निकालेंगे तो आर की वैल्यू फोर ठीक और एक्स की वैल्यू कितनी है फिरी ये और एकी वैल्यू कितनी है माइनस का एक्यू अपॉन सिक्स ठीक तो टी फिफ्ट टम निकालते हैं अपन तो 9C4 3A की पावर 9 माइनस 4 इंटू माइनस AQ अपॉन 6 की पावर 4 प्रेक्टोरियल 9 प्रेक्टोरियल 4 प्रेक्टोरियल 9 माइनस 4 इंटू 3 की पावर 5 A की पावर 5 माइनस 1 की पावर 4 A की पावर 12 अपॉन 6 की पावर 4 तो ये 9 इंटू 8 इंटू 7 इंटू 6 इंटू इंटू 5 अपॉन 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1 इंटू factorial 5 5 से 5 cut 4 2 तो जा 8 3 2 जा 6 into 3 into 3 into 3 into 3 into 3 into 1 की पावर 5 minus 1 की पावर plus number है ना even number है ना तो ये plus में ही आएगा एक पावर 12 upon 6 into 6 into 6 into 6 त्री तूजा त्री तूजा त्री तूजा त्री तूजा ठीक तूसे टू कट अब क्या बचा नाइन सेवेंजा सिक्स्टी थी यहां कुछ बचा नहीं एक ही पावर सेवेंटीन इन टूजा पाँच थे न इन्टू एक पावर सेवेंटीन अपॉन टूटू जा फोर फोर टू जा एट इधर कुछ नहीं है ठीक आंसर आएगा थ्री त्री जा नाइन थ्री जा एट्टीन ओवर एट एक पावर सेवेंटी जी आगया आपका पांच मापद ठीक यह एक आगया में डिल्टम ठीक है अब क्या निकालेंगे अपन टी सिक्स निकालना है कि फाइव नहीं आएगा यह पूर आपका पांच मापद निकालना पो है अब क्या निकालेंगे अपन ऐसे ही छटमा पद निकालेंगे अक तो एन एकवल टू है nine आएकस इपल टू आपका वोगा वह एक है कि ए जिक्वल टू होगा वह आपका माइनस का थोबर एकिऊ जे नहीं प्रिल्वर एकिऊ माईनस का एक क्यों क्याना हो जाएगा आपको निकालना है छथवा पर आप तो तो नाइन सी में 5 कैसे पता है ना फलस बन उता है टी आर प्लस बन तो आर मतलब 5 प्लस बन तबी तो च्ल आइगा तो यह एक्स की वेल्यू त्री एक पाबर नाइन माइनस फाइब इन्टू माइनस एक्यू एक मनेट कॉस्चर गलत हो गया है यहां पर फॉर नहीं आएगा माइनस एक्यू अपन मैंने सही है कोई दिखकत नहीं है माइनस एक्यू अपन एक्सकावर एक्सकी पावर एन माइनस इस एकपावर और यहां गलत कर देते हैं 9 factorial 5 factorial 4 तो भी 9 minus 5 4 into 3 की power 4 a की power 4 minus 1 की power 5 a q की power 5 upon 6 into 6 into 6 into 6 into 6 into 6 पाच वार ठीक हाँ इसको ओपन करो तो 9 into 8 into 7 into 6 into factorial 5 upon factorial 5 into 4 into 3 into 2 into 1 पाच से 5 4 2 जा 8 3 2 जा 6 into 3 into 3 into 3 into 3 into 4 into a की पावर चार एकी पावर पास्ती 15 15 और चार 19 into minus 1 की पावर निगेटिव सो यह लगा दो यह माइनस ठीक आपोन 6 6 6 6 6 6 2 3 जा 6 3 3 2 जा 6 3 2 जा 6 3 2 जा 6 और कुछ हां 3 3 जा 9 3 2 जा 6 क्या बात है मतलब एकदम बढ़िया वाली बात सेवन थ्री जा 21 वो भी माइनस में इधर कुछ बचा हमें नहीं दिख रहा इधर कुछ बचा नहीं दिख रहा एक ही पावर 19 आप पॉन 2 2 जा 4 4 2 जा 8 8 दुनी 16 तीक यह ता आपका छटमा पन सो वाट इस दा आंसर इस यही हमारा परमस प्रत्य पूस्तर है ठीक यह रहा आपका पांचमा पद यह रहा हमारा छतमा पद है है क्या कि अगर अगर यहां माइनस लेते फिर हम यह क्यों अग्यू माइनस मनें लेते लिए फॉर्मला एकस माइनस एक की पावर एन लगजाता है वह कर बगाएं टे तब के कर इक तरीके से दो डो तरीक कि पावर एन का फॉर्मला क्या यहां यहां आजाता है माइनस 1 की पावर र एनसी आर- की पावर और Maintenant लृडट nे रखना है दिमाग में दो on मिदलुटर निकालना है ना तो यह 5 नंबर का कॉस्चन आता है मिदलल टने फाला तोटल 5-5 नंबर के 5 questions आते हैं 6 question मतलब six question 5-5 नंबर के आ सकते एक आप आपसे एक्सपेंड करने को बोल सकता नहीं बोलेगा तो आपसे कोई term निकालने को बोलेगा नहीं बोलेगा तो पर आपसे constant term निकालने को बोलेगा वो भी नहीं बोला तो फिर मिडल टाम निकालने को बोलेगा और जे सब कुछ नहीं बोला उसमें तो पर आफ से ग्रेट अश्टम निकालने को बोलेगा और वो अपन सीखेंगे तब तक सभी को टाटा बाई बाई रादे असलावालीकूम सस्याकाल जैहंद जैभारत वीडियों पे जो नए हैं वो सेयर करें लाइक करें सस्क्राइब करें जो पुराने हैं वो दूसरों को बेज़ें और दूसरों को जोड़ें ठीक है अपने रिष्टेदारों को बेजो दोस्तों को बेजो यारों को बेजो ठीक है तब तब सब के लिए बाई बाई टाटा रादे रादे जय हिंद्ध जय भारत वहमा उपूल कादिगारत